अध्याय नौ श्री गनेशा ये नमहा शेगाउं में वतमान मंदित के पूर्व दक्षिन कोने में एक प्राचीन शिव मंदिर था मोटे नाम के एक साहुकार ने इस मंदिर का जिर्नोधार करवाया था आज कल तो लोग मोटर साइकल, गाड़ी, बंगला आदी के लिए धन खर्च करते हैं लेकिन मंदिर जिर्नोधार आदी के लिए लोगों के मन में कोई श्रद्धा नहीं है किन्तु यह साहुकार ऐसा नहीं था वह बड़ा धार्मिक था और उसने मंदिर का जिर्नोधार करवाया था इसलिए इस शिव मंदिर को मोटे मंदिर के नाम से भी जाना जाता था आगे क्या हुआ वह सुनिये इस मोटे मंदिर में गोविंद भुवा उत्रे और उनका घोड़ा मंदिर के सामने बांध दिया गया उनका घोड़ा बहुत उपद्रवी था किसी को भी दुलत्ती मार देता था अगर कोई सामने से आता तो श्वान के समान मूँ पर काटता था बार बार रसियां तोड़ डालता एक शन भी शान्त नहीं रहता था कभी रसी तोड़ कर जंगल में भाग जाता या रात भर हिन हिनाता रहता था इसलिए उसे लोहे की सलाखों से बांधा जाता था लेकिन इन सलाखों को किर्टनकार अपने घर पर ही भूलाए थे बहुत कोशिश की और अंत में रसियों से किसी तरह घोड़े को बांध कर किर्टनकार सो गए चारों तरफ सन्नाटा था और घोर अंतिकार चा गया था वरुक्षों से पक्षियों की तरह तरह की आवाजे आ रही थी घरों के दर्वाजे भी बंध हो गए थी एक भी व्यक्ति रास्ते पर दिख नहीं रहा था ऐसे शांत वातावरण में श्री गजानन महराज उस थान पर पहुँचे को ठीक करने के लिए दवाई ली जाती है उसी प्रकार दुष्ट जनों को सुधारने के लिए साधू ईश्वर की प्रेरिणा से जन्व लेते हैं गजानन महराज घोड़े के पास आए और उस रात को बड़े आराम से घोड़े के चारों पैरों के बीच में सो गए उन्होंने उसी मंत्र का जाब किया यह एक सांकेतिक मंत्र है जिसका अर्थ केवल एक समर्थ ही जान सकता है किर्टनकार गोविंद बुवा के मन में घोड़े के उद्दंडता के बारे में शंका थी इसलिए वह बीच बीच में उठकर घोड़े को देखते रहते थी जब उन्होंने खूंटे पर घोड़ा शांत खड़ा देखा तो उन्हें बड़ा आश्चर यह हुआ उनकी मन में दूसरी शंका उत्पन हुई कि कहें घोड़ा व्याधी ग्रस्त तो नहीं हो गया जो इतना चुपचाप खड़ा है क्योंकि वह कभी भी स्थिर नहीं रहता था आतुरता के कारण वह घोड़े के पास गए तो देखा कि एक मनुश्य घोड़े के पैरों के बीच में सोया हुआ है जब वे और पास गए तो महराज सोय वे दिखाई पड़े और उनको पता चल गया कि घोड़ा शांत क्यों है यह देखकर गोविन बुआ ने महराज के चरण कमल पर अपना सिर रखा और भावुक हो गए वह महराज की स्थुती करने लगे भगवान आप साक्षात गजानन है यह मुझे आज प्रतेक्ष पता चल गया है शांत करने के लिए आप आई इसकी उद्दंडता से त्रस्थ होकर मैं इसे बेचने के लिए गया था लेकिन इसको कोई भी खरिदने के लिए तयार नहीं था मैं इसे मुफ्त में देने को तयार हो गया फिर भी लोग नहीं माने फिर महराज घोडे से बोले अरे भाई अब तुम किसी को भी परिशान मत करना तुम भगवान शंकर के सामने हो इसलिए उनके नंदी के समान शांत हो जाओ ऐसा बोलकर महराज वहां से चले गई श्रोताओं दूसरे दिन महराज बगीचे में थे तो गोविंद बुवा उस घोडे पर बैठकर महराज के दर्शन के लिए आया यह देखकर सब लोग भैभीत हो गए क्योंकि घोडे का स्वभाव सारे शेगाओं को पता था सब लोग कहने लगे इस दुष्ट घोडे को यहां किसलिए लाएं है यहां बच्चे बूडे स्त्रियां सब हैं तो किसी को भी हानी पहुँचा सकता है यह सुनकर गोविंद बुवा ने कहा महराज ने इसको शांत कर दिया है अब इससे कोई भै नहीं है अब यह गरीब गाय के समान हो गया है उसके बाद उन्होंने उस घोडे को इमली के पेड़ के नीचे खड़ा कर दिया जो एक घंटे तक बिना बंधे हुए खड़ा रहा उस बगीचे में घास और सबजी के पौधे भी थे लेकिन घोडे ने उनको मूह तक नहीं लगाया इस संत के प्रभाव से पशुभी उनकी आग्या का पालन कर रहा था अकोला मंडल में बालापुर नामक तहसील है वहां से दो व्यक्ती विश्ष्ट संकल्प के साथ श्री समर्थ के दर्शन के लिए आए वापस लोटते समय दोनों आपस में बातचीत कर रहे थे कि अगली बार हम लोग सूखा गांजा महराज के लिए लाएंगे क्योंकि महराज को गांजा बहुत प्रिय है वह पाकर महराज प्रसन्न होकर हम पर कृपा करेंगे लोग तो पेड़ा बर्फी वगेरा लेकर आते हैं हम लोग गांजा लेकर आएंगे दूसरी बार वह लोग दर्शन के लिए आये तो किन्तू गांजा लाना फिर भूल गए महराज के चर्णों पर जब सर रखा तब उन्हें याद आया कि गांजा तो लाये ही नहीं मन में सोचा ठीक है अगली बार ले आएंगे अब की बार दुगना गांजा ले आएंगे ऐसा कहकर दर्शन करके वे चले गए जब तीसरी बार आये तब भी यहीं हुआ वह लोग फिर से गांजा लाना भूल गए यह देख कर महराज भास्कर से बोले भास्कर कैसे लोग है इस जगत में जो वस्तु लाना भूल जाते हैं जाती से तो यह लोग ब्राहमन है किन्दू स्वयम ही या सत्य बोलते हैं जब हम कोई संकल्प लेते हैं तब हमारा मन चित निर्मल होना चाहिए तभी घंश्याम की कृपा हो सकती है यह सुनकर दोनों व्यक्ति समझ गए कि महाराज सरवग्य है महान ग्यानी है इनसे तो कुछ भी चुपा नहीं है उन दोनों ने विचार किया कि संकल्प हम ने ही लिया था इसलिए गाउं में जाकर गांजा लेकर आती है जब वे उठकर जाने लगे ता महाराज बोले अरे अब बासी कड़ी गर्म करने से क्या लाब मुझे गांजे के बिलकुल आकांख्षा नहीं है अब गांजा लेने बाजार में जाने की आविश्यक्ता नहीं तुम दोनों की मनोकामना पूर्ण होने पर ले आना किन्तु एक बात याद रखो कि तुम्हारी मनोकामना तभी पूर्ण होगी जब तुम्हारी कृती में और वाणी में सामंजस्य होगा अगले सप्ता हमें तुम्हारा काम पूरा हो जाएगा तुम्हारा काम अच्छे से हो जाएगा लेकिन तुम्हें यहां पांच बार आना हैं क्योंकि यहां भगवान शंकर स्थित हैं जिनकी कृपा से देवताओं के कोशाध्यक्ष कुबेर स्वयम धन्वान हुए हैं जाओ उन्हें नमशकार करो और अगली बार गांजा लाना ना भूलना ऐसा उपदेश सुनकर वह दोनों महराज की चरण मंदना करके भगवान शंकर के दर्शन करने के बाद अपने गाउं बालापुर लोट गए महराज की कधन के अनुसार अगले सप्ताह उनका कार्य सफल हो गया और अपने संकल्प के अनुसार वहलो गांजा लेकर महराज के पास आई श्रोताओं इस बालापुर की दूसरी कहाने मैं आप लोगों को सुनाता हूं बालापुर में बालकृष्ण नाम का एक रामदासी था उसकी पत्नी का नाम पुतली बाई था जो बहुत धार्मिक थी दोनों पती पत्नी हर वर्ष पैदल सज्जनगर से यात्रा करने आते थे इनको अपने साधुत्व का कोई अहंकार नहीं था वे दोनों प्रति दिन जोली बांध कर गाउं में भिक्षा मांग कर भगवान रामचंदर जी को भोग लगाने के बाद स्वयम भोजन करते थे यह सारे रास्ते रगुनात जी का नाम स्मरण करते हुए चलते थे एक दिन वे रामदाज जी की समाधी के पास बैठकर विलाब करने लगे और आखों से अश्रुधारा बहने लगी उन्होंने प्राथना की है पुन्य पुन्ज गुरुदेव रामदाज स्वामी समर्थ अब मेरा शरीर शितल हो गया है इस कारण में अब पैदल नहीं चल सकता मेरा शरीर भी बहुत कमजोर हो गया है भगवान आप ही मेरी माता हैं आप सब कुछ जामते हैं इस प्रकार प्राथना करके वह पलंग पर लेड़ गया ब्रह्म मुहृत में स्वामी समर्थ रामदास जी उसके स्वप्ण में आए और बोले अरे ऐसे हताश होने का कोई कारण नहीं तुम्हें यहां सज्जनगर आने के आवश्यक्ता नहीं है वहां बालापुर में अपने घर में इहां उच्सव मनाओ मेरी कृपा सदय वो तुम पर बनी रहेगी मैं आओंगा और तुम्हें दर्शन दूँगा स्वप्ण में इस प्रकार का आदेश सुनकर बालकृष्ण को अत्यन्त आनन्द हुआ और वह अपने घर बालापुरा गया शुरोताओं अगले वर्ष क्या हुआ वह मैं आपको बताता हूँ बालकृष्ण ने अपने घर पर दास नवमी का उच्सव प्रारंब किया नवमी को क्यासे दर्शन देते हैं दोपहर में ब्रह्म भोच के लिए चंदा इखटा किया और बड़ी धूम धाम से नवमी का उच्सव संपन हुआ नवमी के दूसरे प्रहर में एक अनोखी घटना घटी साक्षाथ श्री गजानन महाराज दोपहर में बालकृष्ण के द्वार पर आकर खड़े हो गए अंदर भगवान रामचंद्र जी का अभिशे किया जा रहा था सब लोग विस्मित होकर बालकृष्ण जी से कहने लगे आपके यहां दास नवमी के दिन गजानन द्वार पर उपस्तित हैं यह सुनकर बालकृष्ण ने कहा संत गजानन महाराज के चरण कमल मेरे घर में आए यह बहुत ही अच्छा हुआ किन्तु मैं तो वास्तव में समर्थ रामदास जी की राह देख रहा हूँ उन्होंने सपने में आकर मुझे वचन दिया था कि मैं दास नवमी को जरूर आऊंगा वह असत्य कैसे हो सकता है इधर स्वामी गजानन दर्वाजे पर खड़े होकर जय जय रगुवीर समर्थ का घोश करने लगे और गौतम रुशी की पतनी अहिल्या उद्धार का प्रसंग श्लोक में उच्चारण करने लगे जिन चरण की स्पर्ष से शिला नारी भई दिव्य श्री राघव महिमा अमित जानिन सक रवी कव्य यह वाक्य सुनकर बालकृष्ण द्वार पर आए तो वहां दिगंबर श्री गजानन महराज खड़े थी उनको नमशकार करने गया तो हात में कूबड़ी मस्तग पर त्रिपुंड रेखा तथा सर पर जटा कशाय रंग के वस्त्रों का लंगोट पहने हुए रामदास स्वामी दिखाई पड़े यह देखकर बालकृष्ण के नेत्रों से आनंद अश्रु भेने लगी फिर उन्होंने अपनी नजरे उपर उठाई तो श्री गजानन महराज खड़े थी जिनके मस्तग पर ना तो जटा थी ना त्रिपुंड रेखा ना कूबड़ी वह देखकर फिर से निराश हो गया दूसरे हिक्षन फिर से समर्थ रामदास दिखाई पड़े और गौर से देखा तो श्री गजानन दिखाई दिये बालकृष्ण को भ्रामती हो गई और वह कुछ समझ नहीं पा रहा था यह देखकर श्री गजानन महराज बोले अरे बालकृष्ण पहले मैं सज्जनगड में था अब यहां शेगाओं में आया हूँ तुमको सज्जनगड पर मैंने वचन दिया था दासनौमी को उसे पूरा करने के लिए आया हूँ सारी शंकाएं छोड़ दो मैं ही रामदास हूँ तुम केवल बाहिय शरीर को महत्व देते हो और उसकी अंतराक्मा का विस्मरण कर देते हो क्या यह ठीक है? चलो मुझे उठाओ और पीड़े पर बिठाओ ऐसा कहकर बालकृष्ण का हाथ पकड़कर घर में आई श्री समर्थ गजानन महराज की आने की वारता फैल गई सभी लोग दर्शन के लिए दौडने लगे रात के तीसरे प्रहर में उन्होंने स्वप्ण देखा कि समर्थ नामदास उनसे कह रहे हैं गजानन मेरा ही रूप है जो आजकल बरार में है शंका मत करो गजानन की पूजा करो यह स्वप्ण देखकर बालकृष्ण बहुत आनंदित हुआ उसने गजानन महराज के चरण कमलों में अपना सिर रखा और कहा हे भगवान आपकी लीला मैं नहीं समझ सका आपने स्वप्ण में मेरी शंका का निवारण किया जिससे मेरी नवमी सार्थक हो गई मैं कृथार्त हो गया अब कृपालू कुछ दिन बालापुर में रहे महराज ने उत्तर दिया कुछ दिनों के बाद मैं बालापुर आऊंगा तब रहूंगा इसके बाद उन्होंने भोजन किया और वहां से चले गई किन्तु रास्ते में किसी को भी जाते हुए वे नजर नहीं आई एक शन में ही शेगाओं पहुँच गए यह श्री गजानन विजे गरंथ शोताओं को सुख देने वाला हो ऐसे दासगणों की इच्छा है शुभन भवतू नवा अध्याय समाप्त